वेलकम एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही सुंदर मैजिकल मूवी की, जिसके अंदर एक ऐसी दुनिया है जो कि हमारी दुनिया से अलग है। लेकिन अगर वह दुनिया एडजस्ट ना करें और उसमें रहने वाले जानवर ही एडजस्ट ना करें तो हमारी दुनिया से पानी और उजाला दोनों ही यब हो जाएंगे। और बुरे साय को दूर रखने के लिए ऐसी दुनिया का होना भी बहुत जरूरी है। तो चलिए फिर आज हम ऐसी एक मैजिकल दुनिया में चलते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक लड़का दिखाया जाता है जो कि ऑर्फन था, क्योंकि उसकी माँ बाप दोनों इस दुनिया में नहीं रहे थे, लेकिन गगन के साथ में उसके ग्रैंड पेरेंट्स रहा करते थे। उसके दादा और दादी गगन के ग्रैंडफादर लाइट हाउस पे काम किया करते थे। वो लाइट हाउस बहुत ही खास था क्योंकि उस लाइट हाउस की लाइट जलने के कारण ही दूसरी दुनिया का अंधेरा इस दुनिया में नहीं आ सकता था। हर रात दादाजी के लाइट जलाने पे दूसरी दुनिया का अंधेरा दूर रहा करता था। कहा जाता था कि जिस भी दिन ये लाइट बंद हुई तो दूसरी दुनिया का शिकारी इस दुनिया में आ जाएगा। वो एक ऐसे हिरण को ढूंढना चाहता है जिसके सिंकों के अंदर मैजिकल पावर्स थी, ऐसी मैजिकल पावर्स जिससे कि रोशनी और इसी के साथ में नदियों का पानी जिंदा रहता है। अगर वो शिकारी हिरण को ढूंढ लेता है और उसके सिंकों को ले जाता है तो हर जगह अंधेरा हो जाएगा। दादाजी के होने के कारण आज तक भी लाइट्स कभी बंद नहीं हुई। इसी के कारण सारी चीजें बहुत ही ठीक चला करती थीं। गगन को डीजे बनने का शौक था और आज रात को होने वाली पार्टी में वो डीजे प्ले करने वाला था। गगन की एक बेस्ट फ्रेंड भी है जिसका नाम Moya था। गगन आज रात को प्ले करने के लिए एक सीडी परचेज करता है और इसी के साथ में अपने ग्रैंडपा के पास में भी जाता है और उनके साथ में बहुत सारा डांस करता है। गगन के दादाजी अपने टाइम की बहुत अच्छी डांस हुआ करते थे, लेकिन अब उम्र होने के कारण वो ज्यादा डांस नहीं कर पाते। गगन के दादाजी हमेशा से ही गगन को मैजिकल हिरन की कहानियां सुनाया करते थे। जब तक वो हिरण जिंदा रहेंगे तब तक शहर चमकता रहेगा। जिस भी दिन शिकारी यहाँ पे आ गया उस दिन से नदियों का पानी सूख जाएगा। बस लाइट कभी बंद नहीं होनी चाहिए। गगन को तो ये बस कहानियां ही लगा करती थी। ग्रैंडपा हर रात को लाइट हाउस की लाइट जलाया करते थे। गगन को भी ये काम आता था। एक दिन गगन उनकी मदद कर रहा था और उसी दिन गगन के ग्रैंडफादर अपनी आखिरी सांस लेते हैं, जिसके बाद उनका फ्यूनरल किया जाता आता है, जहां पे कई सारे लोग आए थे। गगन की ग्रैंडमा और गगन दोनों ही बहुत सैड थे, लेकिन वहां के लोगों का एक रिचुअल था कि किसी के भी जाने पे उसका दुख नहीं मनाया जाता था, बल्कि उन्हें खुशी खुशी अलविदा किया जाता था। इसी के कारण शहर के लोग यहाँ पे डांस करने लगते हैं। ग्रैंडपा के जाने के बाद में इस लाइट हाउस की जिम्मेदारी अब गगन को दी जाती है, लेकिन गगन अपने ग्रैंडपा के जाने के दुख से ओवरकम नहीं कर पा रहा था। इसी चक्कर में उस रात वो लाइट हाउस की लाइट नहीं जलाता, जैसा कि दादाजी ने कहा था कि वो शिकारी लाइट बंद होने का ही इंतजार कर रहा है। और होता भी ऐसे ही है, जिस रात को लाइट हाउस की लाइट नहीं चलती वो शिकारी शहर के अंदर आ जाता है। Moya को जब पता चलता है कि गगन ठीक नहीं है तो वो उसे नदी के किनारे मिलने के लिए बुलाती है। गगन इतना परेशान था कि वो रात में डीजेपी नहीं बनना चाहता था। Moya गगन का मूड ठीक करने के लिए उसे काफी सारी कैंडीज दिलाती है और गगन इन्हीं कैंडीज को लेके एक नदी के किनारे बैठ जाता है और आगे बढ़ता जा रहा था, लेकिन उसका बैलेंस नहीं बैठता और वो पानी के अंदर गिर जाता है।
गगन को एक तो तैरना भी नहीं आता था, ऊपर से वो वाटरफॉल से नीचे गिरा था। लेकिन मोया को तो ऐसा लग रहा था कि मानो उसका उसका एक्सपीरियंस हो। वो तो पानी के अंदर बस उड़ रही थी। पानी से निकल के ये लोग किनारे पे पहुंच गए थे, जहां पे मोया अपने साथ में गगन को लेके इसी जंगल के अंदर लेके जाने लगती है। गगन को समझ नहीं आता कि ये इतनी खूबसूरत दुनिया आखिर उसने पहले कभी क्यों नहीं देखी, जिसके बाद में मोया यहाँ पे अपना डांस स्टार्ट करती है। मोया को डांस करना बहुत पसंद था, लेकिन सबसे खास बात तो यह थी कि वो पानी के ऊपर डांस कर रही थी, जो कि इम्पॉसिबल था। गगन को लगता है कि जरूर वो भी डांस कर पाएगा, हो सकता है ये सब कुछ उसका सपना हो, लेकिन गगन तो पानी के अंदर गिर जाता है। अब तक रात हो गई थी और ये दोनों साथ ही बैठे थे, जहां पे मोया बताती है कि उसने अपनी ग्रैंड माँ को इसी जगह देखा था, इस जगह में जादू है गीगम, जिसके बाद में अपना फोन स्टार्ट करता है और वो मोया के साथ में अपनी ग्रैंडफादर की वीडियो देखने लगता है। गगन चाहता था कि बस एक बार वो अपने ग्रैंडपा से वापस मिल सके। अगली सुबह गगन के पास में फ्रॉग्स थे और जैसे ही वो उठता है तो डर जाता है कि आखिर ये मेंढक बोलना क्या चाहते हैं। तो मोया बताती है कि ये दोनों तुमसे माफी मांगना चाहते हैं क्योंकि इनके पास में बहुत सारे बच्चे हैं और इन्होंने तुम्हारी कैंडी चुराई, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इनका एक बच्चा इन्हें नहीं मिल रहा है। क्या तुमने इन्हें देखा है? गगन मोया से पूछता है, तुम्हें आखिर कैसे पता कि ये क्या बोलना चाहते हैं? तो मोया बताती है कि इनकी लैंग्वेज मैं नहीं जानती, बल्कि वो जो दोनों पीछे खड़े हैं ना, वो जानते हैं। जब गगन पीछे मुड़ता है तो उसके पीछे बहुत बड़े बड़े से हिरण थे। गगन को बिल्कुल बिलीव नहीं होता कि आज उसके साथ में क्या क्या हो रहा है, आखिर बोलने वाले हिरण उसके सामने कैसे आ गए। लेकिन मोया उसे एक चाटा लगाती है और बताती है कि ये सब कुछ हकीकत है। देखते ही देखते यहाँ पे काफी सारे हिरण आ जाते हैं, वैसे ही जैसे कि दादाजी की कहानी में थे, बड़े बड़े सिंगों वाले हिरण, और आते ही वो डांस करना शुरू कर देते हैं। गगन के पास में हिरण का राजा आंख मिलता है, जिसका नाम पैट्रिक था। वो राजा इसलिए था क्योंकि वो सबसे बड़ा, सबसे बूढ़ा और साथ ही में उसकी सींग भी सुनहरे थे। मोया गगन को पैट्रिक से मिलवा है, जहां पे गगन अपने ग्रैंडफादर के बारे में बताता है कि कैसे वो इन सबको जानते थे पहले से ही, और पैट्रिक कहता है कि बताओ तुम्हारे दादाजी के बारे में। तब गगन अपने दादाजी के बारे में बताता है कि वो बहुत ही अच्छे डांसर थे और साथ ही में वो लाइट हाउस कीपर थे। पैट्रिक अपने साथ में गगन को लेके आगे जाता है और नदियों को दिखाता है कि हर रात लाइट जलने से ही ये नदियां चलती रहती है। ये नदियां ही हैं जो कि हर एक चीज को आपस में जोड़ती है जब सब लोग डांस करते हैं एक साथ में, या फिर हम कह सकते हैं कि जब ये हिरण एक साथ में डांस करते हैं तो ये नदियां और ज्यादा पावरफुल हो जाती हैं। जिसके बाद सीन यहाँ शिकारी के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि उस जगह पे पहुंच गया था जहां पे वो हिरण को ढूंढने आया था। शिकारी हिरण को पकड़ने के लिए यहाँ पे अपने ट्रैप्स लगाना शुरू कर देता है। अब ये सारे हिरण मिलके एक बहुत ही शानदार गेम खेलना शुरू कर देते हैं। पहले तो गगन इनके बीच में नहीं खेल पा रहा था क्योंकि वो ठहरा छोटा सा और साथ ही में दो हिरण लड़ते लड़ते घायल हो जाते हैं। इस चक्कर में गगन को भी एंट्री लेनी पड़ती है। जब गगन को कहा जाता है कि तुम तो खेल ही नहीं नहीं पा रहे, अगर तुम्हें खेलना है तो ऐसे सोचो कि तुम्हारी दादाजी तुम्हें देख रहे हैं। जिसके बाद तो गगन बहुत अच्छी तरीके से खेलता है और ऊपर से अपनी टीम को भी जिता देता है।
जीतने वाली टीम तो गगन के लिए बहुत खुश थी, लेकिन गुस्से के अंदर एक हिरण बॉल को बहुत दूर फेंक देता है। गगन उस बॉल को लेने के लिए जाता है और काफी दूर उसे एक लाइट हाउस दिखाई देता है। खंडरई सारे सुंदर सुंदर से डिजाइन दिखाई देते हैं और साथ ही में वो शिकारी जो कि गगन को अपने साथ अपनी काली दुनिया में चलने के लिए कहता है। वो कहता है कि तुम्हारे grandfather भी मेरे साथ ही है, तुम मेरे साथ चलो। लेकिन गगन को याद था कि उसके दादाजी ने मना किया था कि उस शिकारी पे कभी विश्वास मत करना। ये शिकारी गगन को टॉर्चर करने लगता है कि तुमने ही उस दिन लाइट बंद रखी थी, यही कारण था कि मैं लौट आया, अब आखिर तुम किसकी मदद लोगे। गगन वहां से बाहर आ जाता है, लेकिन उसके बारे में वो किसी को नहीं बताता। गगन चाहता था कि आखिरी बार वो अपने दादाजी से मिले। इसी के कारण पैट्रिक गगन और Moya दोनों को लेके एक नदी के पास आ जाते हैं। पैट्रिक बताने लगता है कि यही वो आखिरी चोर है जिसके बाद आत्माएं यहाँ से चली जाती है। गगन कहता है कि आखिर मेरे दादाजी कहाँ मिलेंगे। पैट्रिक बताता है कि यह बात तो तुम्हें गेट कीपर बता सकता है, जो कि एक बहुत ही बूढ़ा हिरण था। गगन जाके उनसे पूछता है कि क्या आपने मेरे दादाजी को देखा था? तो वो गेट कीपर बताता है कि हाँ, मैंने बिल्कुल तुम्हारे दादाजी को देखा था, जो कि यहाँ से बहुत ही अच्छी तरीके से नाचते गाते हुए आए थे। इतनी ही देर में वो शिकारी यहाँ पे पहुंच जाता है जो कि हिरण के सीन को शूट करता है, जिसके चक्कर में सारे हिरण वहां से भागने लगते हैं। बेनी हेल्दी होने के कारण भाग नहीं पाता और वो शिकारी इस मोटे से बेनी हिरण को पकड़ लेता है। पैट्रिक उसे बचाने के लिए भी आता है, लेकिन वो शिकारी से फाइट नहीं कर पाता। पैट्रिक आखिरकार इस शिकारी के ऊपर भारी पड़ ही चुका था, लेकिन तभी वो शिकारी गगन को पकड़ लेता है और गगन के बदले वो पैट्रिक के सिंग मांगता है। पैट्रिक उससे पूछता है कि आखिर तुम्हें मेरी सिंग क्यों चाहिए? तभी शिकारी बताता है कि मुझे अंधेरा लेके आना है, इस जगह पे मुझे किसी भी तरीके का उजाला नहीं चाहिए के गगन को बचाने के चक्कर में पैट्रिक को आगे आना पड़ता है और शिकारी पैट्रिक को शूट कर देता है। जैसे ही पैट्रिक की मौत होती है वैसे ही सारा पानी सूख जाता है, ऊपर से हर जगह अंधेरा भी हो जाता है। गगन को जब होश आता है तो उसके सामने पैट्रिक मरा हुआ था, साथ ही में अब उसके सींग भी उसके पास नहीं थे। गगन को लगता है कि ये सब कुछ उसकी गलती के कारण हुआ है। काश अगर उस दिन वो लाइट हाउस को बंद नहीं करता तो आज इतनी बड़ी गड़बड़ नहीं होती। पैट्रिक के अंदर से उसकी सोल बाहर निकल जाती है। सारे हिरण मिलके पैट्रिक का फ्यूनरल करते हैं और उसे याद करते हैं। गगन को पता था कि वो ऐसी सिचुएशन नहीं होने देगा और साथ ही में वो शिकारी को रोक भी लेगा। इसी के कारण वो समुद्र के किनारे तक भागता है। वहां का गेट कीपर उसे मिलता है और गगन को बताता है कि वो शिकारी अभी अभी यहाँ से निकला है। अगर तुम्हें सब कुछ ठीक करना है तो तुम्हें उन सिंगों वाले शिकारी के ऊपर पत्थर मारना शुरू करता है, जिससे सबसे पहले तो शिकारी की गन पानी में गिरती है और उसके बाद में उसके लाइट टूटती है। पानी में रहने वाली मछलियां भी गगन की मदद करना शुरू करती हैं।
गगन जिसके बाद आगे बढ़ता है और शिकारी से पैट्रिक के सींग लेके पानी के अंदर गिरा देता है। जैसे ही सींग पानी के अंदर जाते हैं तो पानी वापस से जिंदा हो जाता है और इसी के साथ में पैट्रिक की सोल भी निकल के बाहर आती है। वो सुंदर सी सोल शिकारी को हमेशा हमेशा के लिए गायब कर देती है। इसी चक्कर के अंदर गगन भी पानी के अंदर गिर गया था, लेकिन तब वहां की मछलियां गगन को बाहर निकाल देती हैं। अब तक सुबह हो चुकी थी और गगन को वो फ्रॉग मिलता है जिसकी मम्मी डैडी उसे मदद मांगने के लिए आए थे। गगन उस फ्रॉग को अपने साथ ले जाता है। गगन लौटता है और उस फ्रॉग कपल को उनके बच्चे को दे देता है। सारे फ्रॉग्स बड़े खुश थे और साथ ही में गगन को एक फ्रॉग किस भी देते हैं। अब गगन को यह राज पता चल गया था कि आखिर Moya कैसे पानी के ऊपर चल पाती है, क्योंकि वहां की मछलियां अब गगन को जान चुकी थीं और वो भी उसे पानी में चलने देती है। साथ ही में पैट्रिक के बाद जो यहाँ का सबसे बूढ़ा हिरण था वो बैनी था, इसीलिए बैनी को अब यहाँ का किंग बना दिया जाता है। उसके सींग पहले से बहुत बड़े और सुनहरे हो गए थे। गगन और Moya इस सुनहरी दुनिया से निकल जाते हैं और खुद के शहर में जाने लगते हैं। जाने से पहले Moya गगन को कहती है कि चलो शाम को मिलते हैं आज की पार्टी में। तो गगन कहता है कि हमें तो वहां गए बहुत दिन हो गए ना। तो Moya बताती है कि हमें गए हुए बहुत कम टाइम हुआ है। अब गगन पहले से बहुत ज्यादा खुश था, इसी के कारण वो रात की पार्टी में डीजे प्ले करने के लिए भी रेडी हो जाता है। सबसे पहले तो वो घर जाके लाइट हाउस की लाइट स्टार्ट करता है, जहां बाहर आते ही उसे अपने grandfather मिल जाते हैं। उसके ग्रैंडपा गगन को कहते हैं कि मैं तुम पे बहुत प्राउड फील करता हूँ, तुमने जो भी किया बहुत अच्छा किया। गगन आखिरी बार अपने grandfather के गले लग जाता है और उसके grandfather यहाँ से चले जाते हैं। इसी रात की पार्टी में सभी बहुत डांस करते हैं। गगन बहुत अच्छी तरीके से प्ले करता है और सारे लोग डांस करके खुशियां मनाते हैं। इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।